Hello friends, welcome back to my channel. आज हम यहाँ इस छोटे से रुमाल से बहुत ही सुंदर चीज़ बनाएँगे और ये हमारे पास एक रुमाल है और हम यहाँ पे एक थैली लेंगे। ये हमारे पास एक थैली है, आप यहाँ कपड़ा भी ले सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, लेकिन हमने ये सूती थैली ली है और इसके चारों साइडों में ऐसे निशान लगा देना है और फिर हम यहाँ से जहाँ निशान लगाया वहाँ से इसको कैंची की हेल्प से कट कर देंगे। और ये हमने इसको यहाँ से ऐसे कट कर दिया और फिर इसको ऐसे रुमाल को दोबारा बिछाते हुए यहाँ चारों साइडों में सिलाई लगा देंगे। और ये हमने इसकी यहाँ ऐसे चारों साइडों में सिलाई लगा लेनी है। हमने एक साइड में यहाँ सिलाई लगा दी है। इसी प्रकार हम दूसरी साइड में भी यहाँ ऐसे ही सिलाई लगाते जा रहे हैं और इसी प्रकार हम इसकी जो तीसरी साइड है वहाँ भी ऐसे ही सिलाई लगाते जा रहे हैं। और अब हम इसकी जो लास्ट वाली साइड है, चौथी साइड, वहाँ भी ऐसे सिलाई लगा देंगे। और ये हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी। और अब हमारे पास जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे यहाँ से हम इसको कैंची के साथ कट कर देंगे। और ये हमने नीचे वाला जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको यहाँ पे सारे को कट कर देना है। और अब हम यहाँ एक जिप लेंगे और इसको ऐसे रखते हुए यहाँ सिलाई लगाते जाएँगे। और ये हम अब इस पे के ऊपर यहाँ सिलाई लगाते जा रहे हैं और हमें इसे ऐसे सिलते जाना है। और ये हमारे यहाँ पे इस प्रकार ये सिलाई लग चुकी है। और फिर हम इस सिलाई को ऐसे लगाते हुए इसको दूसरी साइड ऐसे सीधी करते हुए यहाँ इस सिलाई को दबाते जाएँगे और यहाँ इसके ऊपर ऐसे सिलाई लगाते जा रहे हैं। और ये हमने यहाँ इसके ऊपर अच्छे से सिलाई लगा दी और इसकी ये सिलाई को दबा दिया। और इसी प्रकार हम यहाँ से ऐसे पकड़ते हुए यहाँ दूसरी साइड भी ये जिप यहाँ लगा देंगे और इस प्रकार यहाँ पे ऐसे सिलाई लगाएँगे। और ये अब हम यहाँ पे ऐसे सिलाई लगाते जा रहे हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इस प्रकार ऐसे ये सिलाई लगा लेनी है। और जिस प्रकार हमने दूसरी साइड से वो सिलाई दबाई थी, इसी प्रकार हम इसे ऐसे सीधा करते हुए यहाँ पे ये जिप खोलते हुए यहाँ इसके ऊपर भी यहाँ सिलाई दबा देंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ इसके ऊपर भी ऐसे ये सिलाई लगाते जाएँगे और ये इसको अच्छे से ऐसे सीधी साइड से दबाते जाएँगे। इससे ये और ज़्यादा मजबूत होगा और अच्छी फिनिशिंग भी आएगी। और ये हमारे यहाँ पे ये हमने सिलाई लगा दी। अब हम इसकी जिप ऐसे बंद करते हुए फिर हम इसको यहाँ पे उल्टा कर लेंगे। और ये हमने इसको ऐसे उल्टा करते हुए यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, हमें इसको ऐसे उल्टा कर लेना है। और फिर हमारे पास ये एक डोरी लेंगे हम, ये हमारे पास डोरी है और इसमें एक नोट लगा देंगे यहाँ ऐसे। और ये नोट लगाते हुए इसको अंदर की साइड में करते हुए नोट को ऐसे बाहर निकाल देंगे यहाँ पे और इस प्रकार इसको यहाँ रखते हुए ऐसे सिलाई लगा देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, हमें दोनों साइडों में ऐसे ही सिलाई लगा देनी है। और अब हम यहाँ इसकी एक साइड इस प्रकार ऐसे सिलाई लगाते जा रहे हैं और हमें इसकी डबल सिलाई कर देनी है ताकि यह अच्छे से मजबूत बन जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको यहाँ डबल सिलाई कर दी और इसी प्रकार हम इसकी दूसरी साइड भी यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा देंगे और यहाँ भी हम इस प्रकार रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। और ये हमने यहाँ भी ऐसे ही डबल सिलाई कर देनी है और ये हम इसकी यहाँ पे डबल सिलाई करते जा रहे हैं। और ये देखिए हमने यहाँ इस पे सिलाई लगा दी और ये हमारा यहाँ पे पाउच बन चुका है। और जो भी हमारा एक्स्ट्रा जिप का कपड़ा है वो कट कर देंगे और ये हमने दोनों साइडों से कट कर दिया। और अब हम इसको यहाँ से सीधा कर लेंगे। और ये देखिए हमारा ये पाउच यहाँ पे बन चुका है और हमें इसे अच्छे से सीधा करते हुए ये देखिए फ्रेंड्स हमारा कितना अच्छा पाउच बन चुका है। देखिए बहुत ही सुंदर पाउच बन के रेडी हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स ये कितना प्यारा लग रहा है और आप इसमें फ़ोन वगैरह भी डाल सकते हैं या मेकअप का सामान वगैरह भी डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये कितने अच्छे से इसमें मेकअप का सामान भी आ चुका है। आप फ़ोन वगैरह भी डाल सकते हैं, आप पेन वगैरह भी डाल सकते हैं, आपकी जो भी इच्छा है इसमें डाल सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है, आप इसको कहीं बाहर भी ले जा सकते हैं और ये बहुत ही सुंदर हमारा पाउच बन के रेडी हो चुका है। Thanks for watching.